Sadhguru, आप हिंदू मंदिरों को सरकारों के चंगुल से मुक्त करने की बात कर रहे हैं। अगर ऐसा होता है तो मैं समझ सकता हूं कि मैनेजमेंट कोई भी कर सकता है, पर प्राण प्रतिष्ठित रूप के संपर्क में किसे रहना चाहिए? क्या ये फिर से ब्राह्मणों के पास चला जाएगा? सद्गुरु, क्या मंदिर प्रबंधन का बस यही एक तरीका है?
<laughs> Okay.
मैं कुछ नहीं कह रहा, मैं बस संविधान में जो लिखा है उसका अनुवाद करने की कोशिश कर रहा हूं कि कैसे किसी आध्यात्मिक स्थान, या आप अगर इसे धार्मिक स्थान कहना चाहें, इसको कैसे मैनेज और चलाया जाना चाहिए। इस देश के और दुनिया के ज्यादातर हिस्सों में, लगभग सभी लोकतांत्रिक देशों में लोगों के पास ये मूलभूत अधिकार है कि वो अपनी आध्यात्मिक और धार्मिक संस्थाओं को अपनी इच्छा के अनुसार चला सकें। जो उनमें जाना चाहते हैं वो वहां जाएंगे, जो नहीं जाना चाहते वो नहीं जाएंगे। तो क्या किसी समुदाय को इनमें वापस लौट आना चाहिए? केवल एक ही समुदाय को मंदिर के अंदर होना चाहिए। मुझे लगता है इस मुद्दे का हल तो द्रविड़ आंदोलन के साथ ही हो गया था। समुदायों को उनके पेशे के आधार पर बनाया गया था। अगर आप एक बढ़ई हैं तो आप एक तरह के आचारी हैं, अगर आप सुनार हैं तो दूसरी तरह के, लुहार हैं तो एक और तरह के, अगर आप एक व्यापारी हैं तो आप एक तरह के वैश्य हैं, किसान हैं तो दूसरी तरह के, अगर आप योद्धा हैं तो एक दूसरी श्रेणी में हैं। तो पेशों के आधार पर समुदाय बनते चले गए। ऐसा नहीं था कि एक श्रेणी से दूसरे श्रेणी में लोग नहीं जाते थे, वो जा सकते थे, पर धीरे धीरे दुर्भाग्यवश लोगों ने इन श्रेणियों में अंतर को भेदभाव में बदल दिया और उसे शोषण का एक जरिया बना लिया। तो अगर हिंदू मंदिरों को आप कह रहे हैं, अगर मैं कह रहा हूं कि उन्हें मुक्त होना ही चाहिए,
Hindu temples must be liberated because
Hindu मंदिरों को मुक्त होना ही चाहिए, क्योंकि इसका एक महत्वपूर्ण पहलू यह है कि इनका संबंध कभी भी किसी एक विशेष संप्रदाय से नहीं था, बल्कि किसी एक विशेष गुण से था। देवी मंदिरों को एक तरह से बनाया गया, शिव मंदिरों को दूसरी तरह, कृष्ण के मंदिरों को किसी और तरह से, सारे विष्णु मंदिर किसी और तरह से, ब्रह्मा का और अलग तरह, और देवियों में भी उनके विभिन्न रूपों के मंदिर अलग अलग तरह से बनाए गए। ये सभी ऊर्जाओं के केंद्र थे जिन्हें अलग अलग तरह के उद्देश्य के लिए बनाया गया था। आपको किस उद्देश्य के लिए जाना है उस अनुसार आप अपना स्थान चुन सकते थे, और इनकी प्रकृति के हिसाब से अलग अलग तरह के लोग अलग अलग प्रकार के मंदिरों को मैनेज करते थे।
और धीरे धीरे मंदिरों के रखरखाव के लिए भक्तों द्वारा सहयोग दिया जाता रहा और मंदिरों की संपत्ति बढ़ने लगी।
Over a period of time, for the maintenance of the temple by devotees constantly,
और जैसे जैसे संपत्ति बढ़ती गई तो कुछ खास समुदायों ने इन पर अपना वर्चस्व बढ़ाना शुरू कर दिया, क्योंकि वहां इतनी धन दौलत थी तो स्वाभाविक रूप से कुछ लोगों ने उस पर अपना दबदबा बना लिया।
slowly kind of dominant. There was so much money, so much wealth, so naturally certain
और ब्रिटिश साम्राज्य में आपको यह समझना चाहिए कि हिंदू मंदिरों को ब्रिटिश साम्राज्य द्वारा नहीं, बल्कि इन्हें East India company नाम के कॉरपोरेट द्वारा छीन लिया गया था।
the Hindu temple taken over.
एक बिजनेस ने मंदिरों पर कब्जा कर लिया। आपको लगता है कि एक बिजनेस को आपके धर्म में इंटरेस्ट था? नहीं, क्योंकि उन्होंने देखा कि वहां इतनी धन दौलत थी, उन्होंने हर हाल में इसे पाने का फैसला किया। 1840 में
Because these temples were managed by the English, resistance rose both back and also here, that Christian
क्योंकि इन मंदिरों को अंग्रेजों द्वारा मैनेज किया जा रहा था, तो ईसाई समुदाय ने इसका विरोध किया, England में भी और यहां भी, कि Christian दूसरे धर्म के मंदिर चला रहे हैं और हमें ये बर्दाश्त नहीं है।
and condone that.
तो उन्होंने मंदिर को वापस देने का फैसला किया, पर तब तक सारा जेवर और सब कुछ लूटा जा चुका था।
They decided back. But then they had saved all the jewelry, this, that, they
जमीन वो इंग्लैंड नहीं ले जा सके, बाकी जो ले जाया जा सकता था वो सब ले गए।
moved.
कुछ मंदिर इससे बच गए, पर ज्यादातर मंदिरों के पास सोना, हीरे जवाहरात का जो विशाल भंडार था, जो कि लोगों के लगातार सहयोग से इकट्ठा हुआ था, सब चला गया।
Some temples, most temples, only when emergency
ये आपातकालीन स्थिति जैसे सूखा, अकाल के लिए हुआ करता था, जिसे खर्च करने का निर्णय मंदिरों द्वारा लिया जाता था। खैर, अब ये इतिहास की बात है। तो इन्हें मुक्त करने के बाद
Should the Brahmins come back? Not at all. There was a time where if you had to be in the army, you had to be a Kshatriya. If you have to be in the temple, you had to be a Brahmin.
क्या ब्राह्मणों को वापस आ जाना चाहिए? बिल्कुल नहीं। एक समय था जब सेना में भर्ती होने के लिए आपको क्षत्रिय होना पड़ता था, मंदिर में होने के लिए ब्राह्मण। पर आज आप जानते हैं कि कोई भी भारतीय सेना ज्वाइन कर सकता है, चाहे वो किसी भी जाति, धर्म, समुदाय से हो। तो यही चीज मंदिरों के साथ भी होनी चाहिए। बस एक जरूरी चीज होगी, ट्रेनिंग। तो हम इसके लिए संस्थाएं खोल सकते हैं जो ट्रेनिंग देंगे। चाहे आप किसी भी धर्म, जाति से हों, आप अपनी सेवाएं दे सकते हैं। हमें ऐसी संस्थाएं बनानी होंगी जो लोगों को ट्रेन करें कि एक शिव मंदिर में क्या होना चाहिए, कृष्ण मंदिर में क्या होना चाहिए, विष्णु मंदिरों में क्या होना चाहिए, देवी मंदिरों में क्या होना चाहिए।
So, whoever
जो भी ये प्रक्रियाएं सीखकर परीक्षा पास कर लेंगे वो मंदिर चलाएंगे। यहां ईशा योग केंद्र में इसके बेहतरीन उदाहरण मौजूद हैं। भैरवी देवी मंदिर की एक कड़ी ट्रेनिंग प्रक्रिया है, क्योंकि इसमें
because
कई सारे रिवाज और प्रक्रियाएं हैं।
involved,
केवल महिलाएं ही इन्हें कर सकती हैं।
Men
पुरुष गर्भगृह से बाहर रहते हैं, वो भीतर नहीं जा सकते क्योंकि इस प्राण प्रतिष्ठा की प्रकृति ही ऐसी है। और यहां ध्यानलिंग मंदिर में आधे चंद्रमास इसे पुरुष मैनेज करते हैं
men manage it,
और महीने के अगले भाग में महिलाएं।
women manage it, but they're all
पर ये सभी ब्रह्मचारी हैं,
they're all
भस्म वाले लोग, क्योंकि वो खुद भस्म हैं।
Now there's a
अब काल भैरव मंदिर बन रहा है।
you will
आप देखेंगे कि उसे बिल्कुल अलग ही तरह के लोग मैनेज करेंगे।
that.
हाँ, क्योंकि ये बस जीवित लोगों के लिए नहीं बन रहा,
That is
ये मर चुके लोगों का भी ख्याल रखेगा। तो इसे एक अलग ही स्तर की भागीदारी चाहिए, एक अलग स्तर की योग्यता इसे मैनेज करने के लिए।
that needs And even in
और यहां जो लोग मंदिरों में आते हैं, देखिए यहां हर धर्म, जाति, पंथ के लोग, हर कोई आता है।
people of religions, caste, creed, everybody who, because we are not
कोई चेक नहीं करता कि कौन क्या है, क्योंकि हमें इसमें इंटरेस्ट नहीं है कि आपके पिता कौन थे। हमें बस इसमें इंटरेस्ट है कि आप कहां जाना चाहते हैं। यही लोकतंत्र की बुनियाद है, मैं आपको बता रहा हूं। लोकतंत्र की बुनियाद यह है कि हमें आपके पूर्वजों में रुचि नहीं है, आप कौन हो, हमें बस इसमें रुचि है। यही लोकतंत्र है और यही आध्यात्म की बुनियाद है।
We don't care who your father was or your was, whatever
हमें इससे मतलब नहीं कि आपके पिता और दादा कौन थे, वो जो भी रहे हों, आप क्या हैं, आप कहाँ जाना चाहते हैं। आध्यात्मिक प्रक्रिया का ध्यान केवल इस पर ही होता है।
So temples
तो मंदिर पूजा के स्थान नहीं थे। मंदिर ऐसे स्थान नहीं थे जहां एक आदमी प्रार्थना कर रहा है और बाकी सब उसके कहे अनुसार चल रहे हैं। ऐसा कभी नहीं था। पुजारी केवल प्रक्रिया को पूरा करवाते थे। वो वहां बस चीजों को आसान बनाने के लिए हैं। कभी भी उस जगह पर शासन नहीं जमाते, कभी वहां अपना दबदबा नहीं बनाते, कोई उपदेश नहीं देते। वहां कोई भी कभी कोई उपदेश या फिलॉसफी या समाज को उकसाने का काम नहीं करते।
nobody ever gives or philosophy of any kind.
विश्व के भविष्य के लिए ये बहुत जरूरी है। तो उन्हें बस हिंदू मंदिर मत कहिए, ये सही मायनों में मंदिर हैं जहां इंसान खुद को रूपांतरित कर सकते हैं, जहां वो खुद को पोषित कर सकते हैं अपने आंतरिक विकास के लिए।
So do not they are where for development. So right now, I'm saying even
तो अभी मैं कह रहा हूं कि मस्जिदों और गिरजाघरों और सभी जगहों को ऐसा ही बन जाना चाहिए। मान लीजिए मस्जिद में जो वो करते हैं उसका एक पहलू मुझे पसंद है, तो मैं वहां क्यों नहीं जा सकता? नहीं, अभी सब बटा हुआ है। आप बस यहां जा सकते हैं, वो बस वहां जा सकते हैं। ये हमारा सौभाग्य है कि हमने यहां इस चीज को पूरी तरह बदल दिया है। यहां सभी तरह के लोग आते हैं। कई महिलाएं बुर्का पहने हुए, उन्हें ध्यानलिंग पसंद है, वो वहां बैठना चाहती हैं। भैरवी में शायद उनके हिसाब से रिवाज प्रक्रियाएं ज्यादा हैं, तो वो बस देखते हुए निकल जाती हैं, पर उन्हें ध्यानलिंग पसंद है तो वो वहां आती हैं।
कुछ लोग बस तीर्थ कुंड के लिए आते हैं। आप जानते हैं सूर्य कुंड और चंद्र कुंड, हमें सब स्वीकार्य है। हम किसी को यहां जाने के लिए फोर्स नहीं करते। ये एक तरह का है जिसमें उस तरह की भागीदारी चाहिए, वो अलग तरह का है जिसमें एक अलग तरह की भागीदारी चाहिए। जब तक कि कोई इस बुनियादी उद्देश्य का अनुसरण करने का इच्छुक है
For which it is set up, basic purpose and basic
जिसके लिए इसे बनाया गया है और उन मानकों को फॉलो करने के लिए तैयार है जो इस उद्देश्य को पूरा करने के लिए बनाए गए हैं, तो किसी भी इंसान को न सिर्फ उस जगह बल्कि गर्भ में भी प्रवेश मिलना चाहिए।
should be allowed only to enter the place.
कोई कहीं से भी हो,
Somebody who is born as a whatever nonsense, high class, low, high caste, low class, Hindu, Muslim, Christian, Jew,
तथाकथित बकवास, ये high class, लो क्लास, ऊंची जाति, नीची जाति, कोई Hindu हो, मुस्लिम, ईसाई, यहूदी, सिख, चाहे जो भी हो, अगर वो किसी एक खास आयाम के प्रति आकर्षित हैं और उसके लिए जरूरी तैयारी से गुजरने को इच्छुक हैं, तो आज उसे एक संस्था के रूप में बनाया जा सकता है।
Sikh, whatever, and if they are willing to steps, today it can be understand what all been painted negatively as some kind of caste.
आपको यह समझना चाहिए कि जो संस्थाएं थीं उन सब पर एक नकारात्मक ढंग से जाति प्रणाली का रंग पोत दिया गया। अब वो संस्थाएं जो लुहारों को ट्रेन करती थीं, लुहार जाति बन गईं। वो एक संस्था है। दुर्भाग्यवश किसी तरह
The goldsmith people
सुनारों ने यह फैलाना शुरू कर दिया कि सुनार लुहारों से ऊपर हैं, जबकि किसी समाज में आप लुहारों के बिना नहीं रह सकते, सुनारों के बिना आराम से रह सकते हैं।
that goldsmith though you you can goldsmith. Yes.
तो ये ऊंच नीच का बिजनेस बाद में हुआ, मंदिरों में ऐसा कभी नहीं था। देखिए, मंदिर मतलब ऐसा स्थान जो जीवन के लिए, जो जीवन के एक विशेष आयाम को, जो कि भौतिक प्रकृति की सीमाओं से परे जाने के बारे में है, उसे लोगों के लिए उपलब्ध करा रहा है, लोगों को उस आयाम का अनुभव कराने के लिए। अगर आपने भौतिकता की सीमाओं को पार कर लिया तो आपने उन सभी सीमाओं और भेदों को पार कर लिया जो आज दुनिया में बने हुए हैं, जाति, पंथ, लिंग और हर तरह की बकवास के नाम पर। हमने देखिए, इस तरह की चीजें कई मंदिरों में हुई हैं कि वो विदेशियों को नहीं आने देते। देखिए, एक समय था जब भारत में बोर्ड लगे रहते थे, भारतीयों और कुत्तों को यहां आने की अनुमति नहीं है। तो प्रतिक्रिया में आपने अपने मंदिर में ऐसा लिख दिया कि विदेशियों को अनुमति नहीं है। ये आपकी एक छोटी प्रतिक्रिया थी। और ये सच भी था कि कुछ लोग बस मंदिर का तिरस्कार करने आते थे। वो बस ऐसी कई घटनाएं हुईं जहां वो अंदर आकर वहां थूकना चाहते थे। कई ऐसी घटनाएं हुई जहां लोग जानबूझकर मंदिर में पेशाब करना चाहते थे। वो गुलामी का समय था, वो बीत गया। आज अगर कोई जिसका जन्म भारत में नहीं हुआ और वो मंदिर आना चाहता है तो वो इसलिए आ रहा है क्योंकि वो सच में आना चाहते हैं, तिरस्कार या अपमान करने नहीं। वो वाकई आना चाहते हैं क्योंकि वो इसका अनुभव करना चाहते हैं।
तो राष्ट्रीयता, लिंग, जाति, पंथ कुछ भी मायने नहीं रखता, क्योंकि ये एक आयाम है। मंदिर एक आयाम है जहां आपका लेन देन उससे होता है जो आपकी भौतिक प्रकृति से परे है, और यह आयाम हर इंसान के लिए खुला है, सिर्फ management के लिए नहीं, सिर्फ उपयोग के लिए नहीं, बल्कि गर्भगृह के संपर्क में भी यह आयाम हर किसी के लिए खुला है।
Not only for management, not only for use, also to be in touch with the sanctum, open to everybody. There were mass here who are African in origin.
यहां कई मां थीं जो अफ्रीका से थीं। आज हर जगह के लोग यहां हैं, कुछ अमेरिका से, कुछ भारत से।
Now there are people from all over, some from United States, some from India.
मैं और कई तरह के लोग देखना चाहूंगा, शायद चीन से, जापान से, यहां के, वहां के, हर तरह के।
I would like to see <laughs> everything.
ये जरूरी है, ये जरूरी है, ना सिर्फ मंदिर के लिए, ये जरूरी है मानवता के लिए कि बिना किसी भेदभाव के हर कोई उन्नति करने की चाह रख सके, हर कोई उन आयामों को छूने की कोशिश कर सके जो उनकी वर्तमान की सीमाओं से परे हैं।
This is important, not that without everybody can now.
यही वजह है कि क्यों मैं मंदिरों को सरकारी चंगुल से मुक्त करने की बात कर रहा हूं, क्योंकि ये आज भी इतिहास के एक भद्दे हिस्से को पकड़े हुए हैं जो एक समय पर था।
Clutches still hanging.
समय आ गया है उसे खत्म करने का और एक भव्य भविष्य बनाने का।